Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर सिक्स, और ये अपना है brain teaser chapter seven algebraic identities. और इसके पहले के जो क्वेश्चन हैं उसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आ तो फिर आपको राइट साइड कॉर्नर में एक पॉपअप नोटिफिकेशन दिखेगा, वहाँ पे आप क्लिक कीजिए, वहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है evaluate the following by using a suitable identity. तो देखिए हम यहाँ पे ये जो दिया हुआ है इसको हम बहुत ही आसानी से एवेलुएट कर सकते हैं आइडेंटिटी का यूज करके। तो इसको हम क्या नोट करेंगे, यहाँ पे हम इसको नोट कर सकते हैं four hundred four hundred minus one, ये हमारा आ जाएगा थ्री हंड्रेड एंड नाइन्टी नाइन। अब ये हमारा ए कहला जाएगा और ये हमारा बी कहला जाएगा, और हमारे पास ए माइनस बी का जो स्क्वायर होता है उसका हमारे पास जो वैल्यू है वो हम यहाँ पे नोट कर देते हैं। ये हुआ करता है ए स्क्वायर और माइनस में टू ए बी और प्लस बी स्क्वायर। तो चलिए आप अप्लाई कीजिए ये जो आइडेंटिटी है इसको। तो यहाँ पे हमारे पास आता है फोर हंड्रेड और ये हमारा हो जाएगा स्क्वायर और माइनस में ये हमारा हो जाएगा टू इंटू ए का वैल्यू फोर हंड्रेड और इंटू बी का वैल्यू हमारे पास वन प्लस ये हमारा वन का यहाँ पे स्क्वायर होने वाला है। तो अभी देखिए ये हमारा हो जाएगा फोर फोर या सिक्सटीन और यहाँ पे टू जीरोज हैं तो फोर जीरोज हमारे पास आ जाएंगे और ये फोर टू या एट हमारे पास टू जीरो यहाँ पे आ जाएगा और ये वन स्क्वायर हमारा वन रह जाएगा। अब आप देखेंगे पहले हमको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा ना, ऐड करना पड़ेगा या फिर आप सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं है। तो अभी हम यहाँ पे कॉलम मेथड का यूज करने वाले हैं। तो ये हमारे पास है आ, ये देखिए sixteen thousand one lakh sixty thousand, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे नोट कर दिए, ओके। और इसमें से हम क्या करते हैं, एट हंड्रेड को माइनस कर देते हैं। तो एट हंड्रेड को हम यहाँ पे माइनस कर दिए, देखिए ये हमारा क्या यहाँ पे आ जाता है, यहाँ पे हमारे पास टू बचेगा और ये नाइन और यहाँ पे फाइव और ये वन, ठीक है। तो one lakh fifty nine thousand two hundred और इसमें से वन को हम ऐड कर लेते हैं तो one lakh fifty nine thousand two hundred and one हमारा आंसर बन जाता है, ओके। तो चलिए हम यहाँ पे पहले इसको ऐड करेंगे, ये हमारा हो जाता है one lakh one lakh sixty thousand and one rupees, okay. और इसमें से हम क्या करेंगे, एट हंड्रेड को माइनस कर देंगे। तो पहले हमारा एडिशन होता है, बाद में हम लोग सब्ट्रैक्शन का काम कर रहे होते हैं। तो सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमको यहाँ पे मिल जाएगा one lakh fifty nine thousand two hundred and one, ये हमारा आंसर बन जाता है। तो आप देख सकते हैं कितना सिंपल है, बस हम लोग को यहाँ पे यूज करना है आइडेंटिटी, ओके।
तो अब देखिए हम इसको यहाँ पे क्या नोट करेंगे, हम लिख सकते हैं सिक्सटी प्लस टू, ओके, हम इसको क्या लिख सकते हैं, सिक्सटी प्लस टू नोट कर सकते हैं, सिक्सटी टू है तो ए स्क्वायर होगा, फिर हमारा ये हो जाएगा सिक्सटी स्क्वायर और plus two into A that is sixty into B that is two, and ये हमारा हो गया टू दी पावर टू। ये कितना हो गया, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, यहाँ पे टू जीरो जा जाएंगे और ये सिक्स टू जा ट्वेल्व, टू जा क्या हो गया ट्वेंटी फोर, यहाँ पे हमारा वन जीरो रहेगा और ये हमारा फोर। सबको ऐड करना है तो ऐड करके हमारे पास क्या आ जाता है, ये हमारे पास थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड है तो इसमें थ्री थाउजेंड सिक्स और two eight hundred forty four हो जाएगा। तो थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के जगह हमारा क्या होगा ना, एट हंड्रेड हो जाएगा, ओके, थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड और ये हमारा फोर्टी फोर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम ओरली ऐड कर सकते हैं, या तो अगर आपको ओरली में थोड़ा दिक्कत है तो आप क्या करेंगे ना, कॉलम मेथड यूज करेंगे, है ना। कॉलम मेथड में आप जो भी नंबर्स हैं उसको आप नोट कर दीजिए और बड़े ही आसानी से आप इसको ऐड कर सकते हैं। ये देख लीजिए हमारा आ गया आंसर, इसमें कोई मिस्टेक होने का चांसेस बिल्कुल ख़त्म हो जाता है कॉलम मेथड से। ओके, तो चलिए हम यहाँ पे आंसर नोट कर देते हैं। तो अभी हम इसको क्या लिखेंगे आप बता दीजिए। यहाँ हम लिखेंगे वन हंड्रेड प्लस थ्री और हम इसको लिखने वाले हैं वन हंड्रेड माइनस थ्री, राइट। अभी हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो गया ए प्लस बी और मल्टीप्लाई में A minus B, that is A square minus B square. तो आप कर दीजिए, तो यहाँ पे आपको करना पड़ेगा हंड्रेड स्क्वायर और माइनस में यहाँ पे आपको करना होगा थ्री स्क्वायर। तो हंड्रेड स्क्वायर दैट इज़ ये हमारा हो गया टेन थाउजेंड, ठीक है, माइनस में nine, three square that is nine. अगर आप माइनस करते हैं नाइन तो आप देख लीजिए आपको क्या मिलता है, आपको मिल जाएगा nine thousand nine hundred ninety one मिलने वाला है। ओके, तो चलिए हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं nine thousand nine hundred ninety one, ये हमारा हो गया आंसर। मैंने यहाँ पे आपके लिए करके दिखाया भी है, आप यहाँ से देख सकते हैं। ये हमारे पास है टेन पॉइंट वन स्क्वायर, तो इसको हम सिंपली नोट करेंगे ten plus zero point one square, ठीक है, इसका होल स्क्वायर। अब हमारा फिर से यहाँ पे A plus B whole square लग जाएगा, तो टेन स्क्वायर हमारे पास प्लस में हमारा होगा two into ten into zero point one और ये प्लस में ज़ीरो पॉइंट वन इसका स्क्वायर करेंगे, तो यहाँ से हमको मिलता है हंड्रेड और ये देखिए टू इंटू वन और इंटू टेन हमारा क्या होता है ट्वेंटी, और यहाँ पे वन डिजिट है डेसिमल के बाद, तो यहाँ पे हमारा पॉइंट आ जाएगा और ये हमारा वन इंटू वन तो वन ही रह जाएगा। और चूँकि यहाँ पे डिजिट के बाद हमारा एक डिजिट एक डेसिमल के बाद एक डिजिट है तो हम यहाँ पे ज़ीरो पुट करेंगे और इसके बाद यहाँ पे डेसिमल पुट करने वाले हैं। तो अभी हम क्या करेंगे ना, पहले ऐड करेंगे। तो ये जो हंड्रेड है, हंड्रेड का मतलब क्या हो गया ना, हम इसको लिख सकते हैं हंड्रेड पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो। इसमें हम ऐड करेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, पहले ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लोगों को क्या मिलता है, ये हमको मिल गया वन हंड्रेड पॉइंट ज़ीरो वन। ये हम यहाँ पे नोट कर देते हैं, ये हमारा हो गया हंड्रेड पॉइंट ज़ीरो वन और इसमें हमको माइनस करना पड़ेगा टू पॉइंट ज़ीरो यानी कि रुपीज़ टू। तो आइए हम माइनस कर लेते हैं, यहाँ पे टू पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो हम नोट कर सकते हैं। तो ये हमारा वन आएगा, ज़ीरो आएगा, यहाँ से हमको नाइन बच जाएगा, ये हमारा टेन हो जाएगा, टेन माइनस टू हमारा एट हो गया और ये हमारा नाइन यहाँ पे आ जाएगा। तो आप देखिए ये हमारे पास क्या आ गया, ninety eight point zero one हमारा आंसर आ रहा है। हम यहाँ पे लिखेंगे ninety eight point zero one, ये हमारा क्या हो गया ना, फाइनल आंसर। तो बिल्कुल सिंपल है। तो आइए हम यहाँ पे हंड्रेड माइनस फिफ्टीन नोट करने वाले हैं। ये हमारा क्या हो जाएगा, हंड्रेड माइनस फिफ्टीन और इसका स्क्वायर कर लिए, माइनस में ये हमारा क्या हो गया, hundred minus twenty five. Okay, हम इसका यहाँ पे स्क्वायर कर लिए। फिर से हम यहाँ पे A minus B whole square use कर लेते हैं और यहाँ पर भी कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा हो जाता है हंड्रेड स्क्वायर यानी कि ए स्क्वायर और माइनस में टू इंटू ए हंड्रेड और into B that is fifteen और प्लस में फिफ्टीन स्क्वायर होगा यानी कि बी स्क्वायर। माइनस है तो आप माइनस लीजिए और यहाँ पे ब्रैकेट पुट कर लीजिए, ये आपका हो जाएगा हंड्रेड स्क्वायर और माइनस में टू इंटू ए का वैल्यू हंड्रेड और बी का वैल्यू ट्वेंटी फाइव और प्लस में यहाँ पे होगा ट्वेंटी फाइव स्क्वायर और ये आप ब्रैकेट क्लोज कर दीजिए। यहाँ से आपको मिल जाता है टेन थाउजेंड। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी और थर्टी इसके बाद दो जीरो पुट करने हैं और यहाँ पे फिफ्टीन का स्क्वायर हमारे पास टू ट्वेंटी फाइव होता है, हम लोग को पता है। और आगे चलिए, ये माइनस हमारा भी रहने वाला है, ये हमारा यहाँ पे टेन थाउजेंड और ट्वेंटी फाइव टू जा हो गया फिफ्टी और यहाँ पे टू जीरो आ जाएंगे और प्लस में ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर हमारे पास होता है सिक्स ट्वेंटी फाइव, राइट। अब आगे हम इस ब्रैकेट को यहाँ पे ब्रेक करने वाले हैं। ओके, तो आइए पहले इसको हम यहाँ पे ऐड कर लें। देख लीजिए आप कुछ भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आइए हम पहले इस ब्रैकेट को ब्रेक करते हैं, तभी रहने देते हैं, है ना, टेन थाउजेंड रहने देते हैं, यहाँ पे हम थ्री थाउजेंड रहने देते हैं और ये हमारा टू टू फाइव अभी रहेगा। यहाँ पे ब्रैकेट ब्रेक होगा तो माइनस से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो माइनस में टेन थाउजेंड हमारा हो जाएगा और ये प्लस में हमारा हो जाएगा फाइव थाउजेंड और ये माइनस में हमारा हो गया टू सिक्स, सिक्स टू फाइव। ये हमारा कैंसिल आउट हो रहा है। देखिए टेन थाउजेंड और टेन थाउजेंड हमारा डिफरेंट साइन है तो कैंसिल आउट हो गया। और भी कुछ हो रहा है, नहीं हो रहा है। तो अभी आप क्या करेंगे ना, आ, जो नंबर प्लस में है उसको आप ऐड कर लीजिए और माइनस वाले को एक साथ ऐड कर लीजिए। तो ये आपका देखिए प्लस में है, ठीक है, और ये भी आपका प्लस में है, आप इसको ऐड कीजिए तो, और ये आपका है माइनस में और ये आपका है माइनस में, आप इसको एक साथ ऐड कीजिए। तो पहले हम प्लस वाले को ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारे पास five thousand eight two hundred twenty five, तो हमारे पास क्या आ गया five thousand two hundred and twenty five आ गया ऐड करने के बाद। और ये देखिए दोनों माइनस में है, इसको हम एक साथ ऐड करते हैं, three thousand six hundred twenty five हमारा आ जाएगा, three thousand six hundred twenty five आ गया। अब हम क्या करेंगे ना, इसका डिफरेंस लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास क्या आता है डिफरेंस, मैं यहाँ पे कॉलम मेथड में नोट कर लेता हूँ। तो ये देखिए फाइव माइनस फाइव तुमको जीरो आ गया, टू माइनस टू हमारा जीरो आ गया। यहाँ से टू माइनस सिक्स तो पॉसिबल नहीं है, तो ये ट्वेल्व हो सकता है। यहाँ से बोरो करने पर यहाँ फोर बच जाएगा, ट्वेल्व माइनस सिक्स हमारा सिक्स आ जाता है, फोर माइनस थ्री हमारा वन आ जाता है। तो ये क्या हो गया, आप देख लीजिए वन थाउजेंड एंड सिक्स हंड्रेड हमारा यहाँ पे आ रहा है आंसर। तो हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं one thousand and six hundred, right. अब ये प्लस होगा कि माइनस, तो यहाँ पे जो बड़ा नंबर है वो प्लस में है, इसलिए हमारा ये आंसर हमारा प्लस में ही होने वाला है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास जो प्रश्न है इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे 291 को हम लिखने वाले हैं 300 माइनस नाइन, ओके, और इसको हम लिखेंगे 300 प्लस नाइन, ठीक है। तो फिर से ये हमारा यूज हो जाएगा। ये देखिए ये हो गया ए और ये बी, ए और ये B, that is A plus B और यहाँ पे A minus B, that is A square minus B square. तो आप यहाँ पे क्या नोट करेंगे, आपको नोट करना है 300 स्क्वायर माइनस नाइन स्क्वायर, ओके। यहाँ से आपको क्या मिलता है, यहाँ पे आपको मिलेगा थ्री थ्री ज़ा नाइन और यहाँ पे टू जीरोज हैं तो फोर जीरोज और ये नाइन दैट इज़ एटी वन। अगर आप माइनस करते हैं तो आपको क्या मिलता है, तो हमारा ये आ जाता है eighty nine thousand nine hundred and nineteen. इस तरह से बन जाता है हमारा प्रश्न, ओके। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स हम सॉल्व करेंगे और यहाँ पे हम लोगों को एवेलुएट करना है, यानी कि x का वैल्यू निकालना है। ये हमारा इक्वेशन दिया हुआ है, तो आइए हम इसको नोट करते हैं। हम इम्प्लाइज लेंगे, ये हमारा थर्टी सिक्स एक्स अभी है और ये सेवेंटी एट को हम थोड़ा सिंपल वे में लिखते हैं, that is eighty minus two note कर लेते हैं और इसका स्क्वायर रहेगा, और फोर्टी टू को हम नोट कर लेते हैं, फोर्टी प्लस टू इसका हम स्क्वायर कर लेते हैं। चलिए ज़रा इसको हम सॉल्व करते हैं। अभी लेफ्ट साइड हमारे पास थर्टी सिक्स एक्स रह जाएगा, इसको रहने दीजिए। यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर ले लीजिए, तो ए स्क्वायर आप करने वाले हैं, माइनस में two into A into B करिए और प्लस में आपका यहाँ पे टू का स्क्वायर होगा। फिर आपका माइनस है, आप माइनस लीजिए और ब्रैकेट यहाँ पे ले लीजिए, चूँकि माइनस है इसलिए, अगर प्लस होता तो ब्रैकेट लेने की आवश्यकता नहीं थी, लेकिन माइनस है तो आपको ब्रैकेट लेना पड़ेगा। और ये फोर्टी स्क्वायर, फिर आप प्लस करेंगे two into A into B और ये प्लस में बी के जगह पे टू इसका आप स्क्वायर कर लेते हैं। अगला स्टेप आपके पास ये देखिए थर्टी सिक्स एक्स अभी यहाँ पे रहेगा और इधर चलिए एट्टी का स्क्वायर एट एट जा सिक्सटी फोर और यहाँ पे जीरोज आ जाएंगे टू जीरोज, मल्टीप्लाई कीजिए टू टू जा फोर, फोर एट जा कितना होता है थर्टी टू, तो यहाँ पे आपका थ्री ट्वेंटी हो गया और ये आपका हो जाता है टू का स्क्वायर दैट इज़ फोर। फिर आप माइनस कर लीजिए, यहाँ पे आपका है ब्रैकेट लगा हुआ, ये फोर फोर जा सिक्सटीन और ये टू जीरो जाएंगे, प्लस में आपका होगा टू टू जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, वहाँ ना वन सिक्सटी और ये प्लस में आपका हो रहा है यहाँ पे फोर, ब्रैकेट आप क्लोज कर लिए। चलिए नेक्स्ट स्टेप अब आगे बढ़ते हैं। ये हमारा हो गया थर्टी सिक्स एक्स राइट, और इधर से हम यहाँ पे ब्रैकेट को पहले तोड़ देंगे। अभी आप एज इट इज़ रहने दीजिए, अभी आप कुछ चेंज मत करिए। अच्छा है तो आप चेंज कर भी सकते हैं, यानी कि ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे ब्रैकेट तोड़ने के लिए माइनस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये हमारा हो जाता है माइनस में, ये भी हमारा हो जाएगा माइनस और ये भी हमारा हो जाएगा माइनस। हमारा ब्रैकेट अब क्या हुआ ना, हट चुका है। अब आइए हमारे पास जो माइनस में है उसको एक साथ ऐड करेंगे और जो प्लस में है उसको एक साथ ऐड करेंगे। अगर कुछ कैंसिल आउट हो रहा है तो आप कर दीजिए। ये देखिए माइनस फोर और ये प्लस फोर आपका कैंसिल आउट हो गया, राइट। तो अभी आपको यहाँ पे क्या मिलता है, ये तो आपका लेफ्ट साइड थर्टी सिक्स एक्स रह ही जाएगा और यहाँ से ये प्लस में है और कुछ भी प्लस में आपको दिख रहा है नहीं, ये आपका माइनस में है, आप इसको ऐड कर लीजिए तीनों को। तो आपके पास क्या क्या है, ये है आपका थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी, ये है आपका वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड और ये है आपका वन सिक्सटी। सभी को ऐड कर दीजिए क्योंकि तीनों के तीनों आपके माइनस में हैं। तो ऐड करने से यहाँ आपको क्या मिलता है आप चेक कर लीजिए। ये हमारा हो गया टेन और ये देखिए टू थाउजेंड एटी हो गया, ठीक है। तो आप यहाँ पे नोट कर दीजिए टू थाउजेंड एटी। तो आप सबसे पहले ये तो नोट करेंगे सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड और यहाँ पे माइनस में आपका हो जाएगा टू थाउजेंड एटी। क्यों? क्योंकि ये सारे के सारे नंबर हमारे माइनस में हैं, इसलिए हमने सभी को यहाँ पे ऐड कर लिया है और ऐड करने के बाद हम यहाँ पे माइनस का ही साइन देंगे। ओके, क्यों दिए सो आप समझ गए, हमने ऐड करके माइनस का साइन क्यों लगाया है, क्योंकि सब के सब माइनस में है। ओके, अब हमको यहाँ पे माइनस करना पड़ेगा। ये देखिए हमारे पास है सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड और हमको यहाँ पे टू थाउजेंड एट्टी माइनस करना है। तो अभी आपको क्या मिलता है आप चेक कीजिए। ये तो आपका जीरो यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ से आप बोरो करेंगे थ्री बचने वाला है, ये आपका टेन हो जाता है, टेन माइनस एट आपका टू हो गया, ये आपका थ्री हो जाता है और यहाँ पे आपका फोर हो गया, राइट। तो आप देखिए ये आपका वैल्यू आ गया है, यहाँ पे आप नोट कर लीजिए।
four thousand three hundred and twenty और इधर से ये हमारा थर्टी सिक्स एक्स रहने वाला है। अब हम एक्स का वैल्यू लेंगे, ये हमारे पास four thousand three hundred and twenty, हम इसको डिवाइड करते हैं थर्टी से, थर्टी सिक्स से। तो ये कैसे डिवाइड होगा, तो सिक्स से डिवाइड कीजिए, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, सिक्स से डिवाइड कीजिए, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू और यहाँ पे वन बच गया, सिक्स टू जा ट्वेल्व और एक जीरो आप यहाँ पे पुट कर लीजिए। सिक्स से आप डिवाइड कीजिए तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व और ये one zero, that is one twenty आपको यहाँ पे आ जाता है। तो आप देख सकते हैं एक्स का वैल्यू आपका आ गया है वन ट्वेंटी और ये हम यहाँ पे आंसर नोट कर लेंगे। तो ये जो हमारा सेकेंड क्वेश्चन है ये भी सिंपल ही है। ओके, हम यहाँ पे क्या करेंगे आप देखिए, सबसे पहले सिक्स पॉइंट टू एक्स तो हमारा रहेगा और ये देखिए टू टाइम्स है ना, तो हम इसको लिख सकते हैं एट पॉइंट वन और इसका हम स्क्वायर कर लेते हैं और यहाँ पे वन पॉइंट नाइन टू टाइम्स है तो इसका हम स्क्वायर कर लेते हैं। अब इसको हम थोड़ा सा चेंज करेंगे, क्या करेंगे, हम इसको ए प्लस बी के फॉर्मेट में नोट करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम नोट करेंगे eight plus zero point one, okay, ये हमारा एट पॉइंट वन ही आएगा। और यहाँ पे इसको हम नोट करेंगे टू माइनस ज़ीरो पॉइंट वन, ये हमारा वन पॉइंट नाइन आ जाएगा। अब देखिए हम ये माइनस ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा देते हैं। अभी तो लेफ्ट साइड जो है वो हमारा रहेगा एज इट इज, इधर कुछ चेंज नहीं होगा। यहाँ पे हमारा हो जाता है एट स्क्वायर, राइट, और ये प्लस में हम लिखने वाले हैं two into eight into zero point one, plus में हम यहाँ पे लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट वन स्क्वायर, फिर हम माइनस लेंगे, ब्रैकेट ले लेते हैं, सेम है तो ये हमारा हो गया two to the power two हो जाएगा। माइनस में हम लिखेंगे two into two into zero point one और प्लस में हम लिखने वाले हैं zero point one square, bracket close कर दिए। चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं। ये हमारा सिक्सटी फोर और यहाँ क्या होगा तो एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन नोट कीजिए और ये जीरो पॉइंट वन है तो पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा। फिर हमारे पास ये होगा जीरो पॉइंट जीरो वन हो जाएगा, माइनस लीजिए, अभी ब्रैकेट रहने दीजिए, ये हो गया फोर और यहाँ पे टू टू या फोर, चूँकि यहाँ पे जीरो पॉइंट वन है तो ये हमारा जीरो पॉइंट फोर हो जाएगा और प्लस में जीरो पॉइंट जीरो वन ये हमारा आ जाएगा। आइए हम ब्रैकेट को यहाँ पे ब्रेक करते हैं तो ये हमारा सिक्सटी फोर और प्लस में वन पॉइंट सिक्स है और ये प्लस में जीरो पॉइंट जीरो वन है, माइनस हमारा फोर, ये minus minus plus zero point four और ये माइनस में जीरो पॉइंट जीरो वन। हमारा कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, आप कैंसिल कर लीजिए, ये और ये हमारा कैंसिल हो जाएगा। और भी तो कुछ कैंसिल नहीं होगा, नहीं तो लेफ्ट साइड आपका कुछ भी चेंज नहीं होने वाला, ये अभी रहेगा। ओके, लास्ट में हम सिक्स पॉइंट टू को राइट साइड लेके चले जाएंगे, तो अभी आप इसको रहने दीजिए। चलिए यहाँ से आप प्लस कर लीजिए, कौन कौन सा आपका प्लस में है तो आप देख लीजिए, ये आपका प्लस है, ये आपका प्लस है, ये आपका प्लस है, तो ये है हमारे पास सिक्सटी फोर, इसको हम लिख सकते हैं पॉइंट दे के जीरो जीरो और यहाँ पे 1.6 और ये हमारा पास 0.4। इसको हम ऐड कर देते हैं, क्या मिलेगा ज़रा चेक करेंगे। तो ये तो हमारा जीरो आएगा, यहाँ पे सिक्स और फोर टेन, टेन के लिए जीरो, वन कैरी ओवर हो जाएगा। तो फोर प्लस टू हमारा सिक्स हो गया, एक पॉइंट यहाँ पे रह जाएगा और ये हमारा हो जाता है सिक्स। क्या आ गया, सिक्सटी सिक्स आ जाता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे सिक्सटी सिक्स नोट कर लेते हैं। ओके, sixty six point zero zero रहने दीजिए। और यहाँ पे हमारे पास आप देख सकते हैं ये माइनस में हमारा क्या है ना फोर, तो इसको हम माइनस में यहाँ पे फोर ले लेते हैं। अगर हम फोर यहाँ पे माइनस करते हैं तो हमारे पास क्या बच जाता है, तो ये हमारे पास बचता है सिक्सटी टू, राइट। और इधर हमारे पास क्या है ना सिक्स पॉइंट टू एक्स है। ओके, कोई बात नहीं, अब हमारे पास x का वैल्यू आ चुका है, x is equal to हमारे पास सिक्सटी टू है और यहाँ पे सिक्स पॉइंट टू से हम डिवाइड कर लिए। तो डिवाइड करेंगे तो इस डेसिमल को अगर हम हटाते हैं तो यहाँ पे न्यूमरेटर में टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्सटी टू से सिक्सटी टू कैंसिल हो जाएगा वन टाइम में, और यहाँ पे हमारा क्या बच गया ना टेन, तो टेन हमारा आ जाता है x का वैल्यू। तो बहुत ही आसानी से इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। ओके।